Hello friends, welcome to my new video. दोस्तों आ गया है रचनाएँ चैप्टर का पार्ट टू वीडियो। पार्ट वन में हमने आपको एक दिए गए रेखाखंड को कई अनुपात में विभाजित करना सिखाया था, ठीक है। आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं एक स्केल गुणक के आधार पर एक समरूप त्रिभुज की रचना करना। जी हाँ दोस्तों, कोई स्केल गुणक दिया गया हो, अब स्केल गुणक क्या है इसको भी हम आपको समझाएंगे, ठीक है। और ये समरूप त्रिभुज की रचना कैसे की जाती है, ठीक है, और इसके रचना के चरण कैसे लिखे जाते हैं ये भी बताएंगे। तो जुड़े रहें वीडियो के अंत तक और एग्जाम में आपको कैसे लिखना है ताकि आपको फुल मार्क्स मिले, ठीक है। क्योंकि ये प्रश्न आता है तो छः नंबर का ही आता है, यानी कि दीर्घ उत्तरीय में ही आता है और रचना करने के लिए दिया जाता है। तो वहाँ पर आपको क्या करना होगा, इसी तरीके से, यानी इस वीडियो में जो तरीका बताया जाएगा उसी तरीके से आपको करना है, तभी आपको फुल मार्क्स मिलेगा, नहीं आपका मार्क्स कट सकता है, ठीक है। और एग्जाम में कैसे रचना करना है वो सब कुछ आज की इस वीडियो में सिखाने वाले हैं। तो देखिए, पहले आपको बता देते हैं एग्जाम में इसका प्रश्न किस तरीके से पूछा जाता है, ठीक है। तो मैं किताब में आपको पहले दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, एग्जाम में आपसे इसी प्रकार का क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि एक दिए गए त्रिभुज एबीसी के, यानी एबीसी के समरूप एक त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं दिए गए त्रिभुज की संगत भुजाओं की तीन बटे चार हो। अर्थात स्केल गुणक यहाँ पर क्या दिया गया है, तीन बटे चार। अब ये स्केल गुणक क्या होता है मैं आपको पहले इसे बता देता हूँ। दोस्तों ये जो स्केल गुणक होता है ना, ये उस त्रिभुज की, यानी जिसकी आपको रचना करना है, यानी जिस त्रिभुज की आप रचना करने जा रहे हो उस त्रिभुज की और जो त्रिभुज यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, दोनों त्रिभुज की संगत भुजाओं का जो अनुपात है दोस्तों वो तीन रेशियो चार है। यानी कि यदि आप जो त्रिभुज की रचना कर रहे हैं उसकी जो भुजा होगी वो दिए गए त्रिभुज की भुजा से छोटी होगी, क्योंकि ऊपर वाला जो रेशियो है दोस्तों वो जिस त्रिभुज की रचना करना है उसकी भुजा का रेशियो है और जो नीचे दिया गया है वो जो त्रिभुज दिया गया है उसका रेशियो है। यानी कि जिस त्रिभुज की आपको रचना करना है उसकी भुजा दिए गए त्रिभुज की भुजा से छोटी रहेंगी, ये निश्चित है, ठीक है। और यदि दिए गए त्रिभुज की भुजा दुगनी होगी तब वो भी दोगुनी हो जाएंगी, यानी कि इसी रेशियो में ये वो रहेंगी। और यदि दोस्तों ये चार बटे तीन होता, यानी जो रेशियो यहाँ पर स्केल गुणक दिया गया है तीन बटे चार, यदि ये चार बटे तीन हो जाता तब निश्चित है कि जिस त्रिभुज की आप रचना करेंगे वो दिए गए त्रिभुज से बड़ा होगा, ठीक है, दिए गए त्रिभुज से बड़ा होगा, क्योंकि ऊपर चार हो जाएगा नीचे तीन हो जाएगा, तो चार जो है वो बनाने वाले त्रिभुज की, यानी जिस त्रिभुज की आपको रचना करनी है उसकी माप है, तो उसकी माप जो है वो दिए गए त्रिभुज की माप से ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो अब कैसे रचना करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना होगा, कोई ना कोई एक त्रिभुज बनाना होगा और उससे जो आप रचना करेंगे, यानी जिस त्रिभुज की आप रचना करने जा रहे हैं उसका स्केल गुणक क्या है दोस्तों, तीन बटे चार है। यानी कि आपको त्रिभुज जो बनाना है वो दिए गए त्रिभुज से छोटा बनाना है। तो इसके लिए सर्वप्रथम कई रचनाएँ, यानी आपको देखिए मैं प्रश्न क्या करता हूँ आपके स्क्रीन पर लगा देता हूँ और आप प्रश्न पढ़ते जाइए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एबीसी के समरूप हमें एक त्रिभुज की रचना करनी है। तो हम क्या करेंगे, सर्वप्रथम एक भुजा खींचेंगे और उसी से यहाँ पर त्रिभुज बनाएंगे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों मैंने स्केल ले लिया है। अब एग्जाम में आपको क्या करना है, प्रश्नोत्तर डालने के बाद थोड़ा गैप देना है, क्योंकि जिस त्रिभुज की रचना करेंगे वो ऊपर जाने वाला है, ठीक है। या तो आप त्रिभुज नीचे की ओर भी रचना कर सकते हैं, तो डायरेक्ट यहीं से स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि हम ऊपर की ओर करेंगे, ठीक है। तो जैसे देखिए इतने में हमारा त्रिभुज जो है वो आ जाएगा। इस तरह हमें इतना गैप दे करके जो है लाइन खींचना है, ठीक है। लाइन की माप आप कुछ भी ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमें रेशियो में बनाना है, क्योंकि कोई भी माप नहीं दी गई है, तो इसको हम अपने हिसाब से ले लेंगे। जैसे देखिए हम लाइन खींच लेते हैं एक आठ सेंटीमीटर की, ठीक है। तो आठ सेंटीमीटर की लाइन इस तरीके से खींच लेंगे। इसका कोई माप नहीं है, आप कुछ भी खींच सकते हैं, ठीक है। इस लाइन को हम नाम दे देंगे, जैसे देखिए इसको हम नाम दे देते हैं बी और इसको नाम दे देते हैं, ठीक है, सी। इसको हम सी दे देते हैं, इसको नाम बी दे देते हैं। इसके बाद क्या करना है हमें, देखिए इसी तरीके से रचना करना है और नीचे यहाँ पर न्यून कोण बनाते हुए एक किरण खींच देंगे। क्या खींच देंगे, किरण खींच देंगे न्यून कोण बनाते हुए, ठीक है। ये अभी और भी ज़्यादा बढ़ाई जा सकती है यदि ज़रूरत पड़ेगी तो, ठीक है। इसको हम एक्स नाम दे देंगे। अब क्या करना है, चूँकि हमें देखिए तीन बटे चार स्केल गुणक दिया गया है, तो हमें क्या करना होगा, बी एक्स पर यानी जो ये किरण खींचा है इसमें हम चार डॉट बनाएंगे। देखिए तीन रेशियो चार के रेशियो में हमें बनाना है त्रिभुज को, तो यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या क्या है दोस्तों, चार है, यानी कि टोटल चार कट इसमें हमें लगाने होंगे। तो इसके लिए हम प्रकार की सहायता लेते हैं। तो देखिए दोस्तों प्रकार में इस तरीके से आपको पेंसिल को लगा लेना है। उसके बाद क्या करना है, कोई भी माप इसकी ले सकते हैं, ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है, उतना ही लेना है जितने में चार कट आसानी से यहाँ पर लग जाएं, ठीक है। तो इस तरीके से हम इतना ले लेते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, ये जो प्रकार की नोक है इसको बी पर रखेंगे इस तरीके से और इसे कम ज़्यादा नहीं करना है, ठीक है। इतना काटेंगे और फिर यही नोक को यहाँ पर रख देंगे और फिर इस तरीके से काटेंगे और फिर नोक को यहीं पर रखेंगे और इस तरीके से टोटल चार कट हमें लगाने हैं, ठीक है। तीन कट लग चुके हैं और चौथा भी देखिए हम लगा देंगे। और कट लगाते समय ये ध्यान देना है कि जो प्रकार की नोक है यानी प्रकार के बीच की जो गैप है प्रकार और पेंसिल के बीच की, ये कम ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, इतना ही रहना चाहिए, ठीक है, बराबर होना चाहिए। इसके बाद अब आपको क्या करना है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसके बाद ये जो चौथा बिंदु आया है इसको सिंपली सी से मिला दीजिए। देखिए सिंपली आपको सी से मिला देना है, देखिए इस तरीके से, ठीक है, मिला देंगे। इसके बाद चलिए इनका नामाकरण भी कर देते हैं। जैसे बी है तो आप इसको बी वन कह दीजिए, इसको बी टू कह दीजिए, इसको बी थ्री कह दीजिए, इसको बी फोर कह दीजिए, ठीक है, इस तरीके से।
अब क्या करना है, देखिए हमें तीन बटे चार रखना है, यानी कि जो पहला त्रिभुज हम बनाएंगे, जो हमें दिया गया त्रिभुज है उसकी चार भुजा रहेगी और जो जिसकी हमें रचना करनी है उसके समरूप तो उसकी तीन सेंटीमीटर भुजा रहेगी, ठीक है। तो इसके लिए हमें सर्वप्रथम क्या करना होगा, ध्यान से देखिए। तो इसके लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा, बी थ्री बिंदु जो है, क्योंकि देखिए जो त्रिभुज की रचना करनी है उसकी भुजा तीन सेंटीमीटर रखनी है, तो बी थ्री से हम क्या करेंगे, बी फोर सी के समांतर एक रेखा खींचेंगे, ठीक है। और कैसे खींचना है, इसका कोण माप करके कट करके खींचेंगे। और यदि हमें दो बटे चार स्केल गुणक दिया होता तो हम बिंदु दो से इसके समांतर रेखा खींचते, ठीक है। यदि एक बटे चार दिया होता तो बिंदु एक से इसके समांतर रेखा खींचते। यदि तीन बटे चार दिया है तो हम बिंदु तीन से इसके समांतर रेखा खींचेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं रेखा कैसे खींचनी है। तो समांतर रेखा खींचने के लिए दोस्तों क्या करना होगा, आप कोई भी माप ले सकते हैं इन दोनों के बीच, ठीक है। इसके बाद इस नोक को बी फोर पर रखेंगे इस तरीके से, और देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, इस तरीके से एक कट लगा देना है, ठीक है। और इसी को क्या करना है, अब बी थ्री पर रखना है, क्योंकि बी थ्री पर हमें समांतर रेखा खींचनी है, ठीक है। और यहाँ पर भी उसी माप का एक कट इस तरीके से लगा देंगे। अब इसके बाद क्या करना है, ये जो नोक है इसकी ना यहाँ पर रखना है, ठीक है। और इसकी जो इसकी जो टोटल चौड़ाई है इसको इस तरीके से कट कर लेंगे, जैसे देखिए इतना है, ठीक है, इतने में ये आ रहा है टोटल ये बिंदु पर, ठीक है। और इसी को क्या करेंगे, यहाँ पर रखेंगे और इस तरीके से कट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ये करीब यहाँ पर कट कर रहा है। तो अब क्या करेंगे, सिंपली देखिए इसके लिए अब आपको सिंपल क्या करना है, बी थ्री बिंदु हमारा ये है और बी थ्री से ये जो बिंदु कटा है इन दोनों को हमें मिलाना है ताकि इसके समांतर एक रेखा हमें प्राप्त हो जाए। जैसे देखिए हम मिला देते हैं, तो आप देख सकते हैं इसके समांतर हमने एक रेखा की रचना कर दी है, ठीक है। समांतर रेखा रचना करने के बाद ये जो बिंदु बना है इसे आप सी डैश नाम दे दीजिए। अब ये तो हमने नीचे का पोर्शन बना लिया। अब इसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, ऊपर इन्हीं भुजाओं से यानी इन्हीं बिंदुओं की मदद लेकर के त्रिभुज बनाना है। तो त्रिभुज कैसे बनाएंगे ध्यान से देखिएगा। अब देखिए दोस्तों हमें क्या करना है, बिंदु सी से, ठीक है, बिंदु सी पर आप कोई भी माप आप प्रकार में ले सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। सी पर रख देंगे इस तरीके से और एक इस तरीके से आपको चाप लगा देना है, जैसे देखिए मैं लगा रहा हूँ, ठीक है, लगा देंगे। और यही चाप लेना है सिंपली और सी पर, सी डैश पर भी रखना है और इस तरीके से देखिए मैं लगा देता हूँ, सी डैश पर रख के इस तरीके से यहाँ पर भी कट कर देना है एक चाप को, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पर हम जो कोण बनाएंगे यानी कि यहाँ पर हम त्रिभुज की रचना करने जा रहे हैं। अब देखिए सी पर रखेंगे इस तरीके से, सी पर, ठीक है। और आप यहाँ पर कोई भी माप कट सक कट कर सकते हैं, जैसे देखिए मैं एक माप कट कर देता हूँ, लेकिन ध्यान रहे सेम यही माप रहना चाहिए, कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और सी डैश पर भी इसे कट कर देंगे, ठीक है। अब देखिए इसको कट करने के फ़ायदे क्या होंगे। अब यहाँ पर देखिए इसको हम इस तरीके से बढ़ाएंगे, ठीक है, इस तरीके से देखिए जैसे बढ़ाता हूँ ऐसे। और यहाँ पर इन दोनों को भी मिला देंगे ताकि ये दोनों जो रेखाएं हैं ये समांतर रहें, क्योंकि देखिए अभी त्रिभुज कैसे बनता है ये। अब देखिए दोस्तों, इस तरीके से लाइन खींचने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, कोई भी चाप लेना है। और यदि आपको देखिए एग्जाम में माप दिए रहता है भुजाओं को, तब आपको चाप माप करके लेना है, ठीक है। और यहाँ पर हम किसी भी माप के त्रिभुज को बनाने का तरीका बता रहे हैं, यानी कि इस तरीकों, इस तरीके को सीखने के बाद आप कोई भी माप के त्रिभुज की रचना कर पाएंगे। हम एक निश्चित माप का नहीं बता रहे हैं, ठीक है। अब देखिए हम इसको कैसे कट करेंगे। जैसे देखिए यहाँ से हम कितना भी बड़ा चाप ले सकते हैं, ठीक है, जो हम आसानी से कर पाएँ। जैसे देखिए हम इतने में इसको कट लगा देते हैं। कट लगाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली ये जो बिंदु बी है इसको क्या करना है, इस चाप के बिंदु से अटैच कर देना है। जैसे देखिए मैं अटैच करता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और इसको आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, जैसे हम इसको ए नाम दे देते हैं, ठीक है। और ये जो बिंदु बना है इसको हम ए डैश नाम दे देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अब देखो ये जो बचा हुआ भाग है इसे आप मिटा भी सकते हैं, यदि नहीं मिटाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इतने में ही रहना छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर देखो जो ये त्रिभुज ए बी सी बना है दोस्तों, इसके समरूप हमने त्रिभुज की रचना किया है ए डैश बी और सी डैश त्रिभुज की, यानी कि A dash B C dash त्रिभुज जो है इसे हमने रचना किया है ए बी सी के समरूप, और इनका स्केल गुणक क्या है दोस्तों, तीन बटे चार, यानी तीन बटे चार स्केल गुणक पर हमने इस त्रिभुज की रचना किया है ए डैश बी और सी डैश त्रिभुज की। यानी कि यदि इसकी भुजा जो है वो तीन की दोगुनी हो, यानी कि यानी बी सी भुजा जो है यदि चार की दोगुनी आठ होती है तो ये जो बी सी डैश भुजा है ये तीन की दोगुनी छः हो जाएगी, यानी इनका रेशियो भी बढ़ेगा। यदि इसका रेशियो बढ़ेगा तब इसका रेशियो भी बढ़ेगा, ठीक है, इस तरीके से। तो ये त्रिभुज हमने रचना किया। इसी तरीके से आपको एग्जाम में किसी भी माप के त्रिभुज की रचना करना होगा। अब यदि माप देगा तब आप माप के हिसाब से रचना करना। अब रचना के चरण कैसे लिखना है चलिए वो आपको बताते हैं। अब देखिए rachna ke charan हेडिंग आपको कॉपी पर इसी तरीके से डाल देना है। अब रचना के चरण कैसे लिखना है ये हम त्रिभुज को देख देख करके ही करेंगे। जिस तरीके से हमने त्रिभुज की रचना की है वही वही चरण यहाँ पर लिखने हैं। जैसे देखिए हमने सर्वप्रथम एक बीसी रेखाखंड खींचा, ठीक है, तो इसको हम पहले लिख देंगे। जैसे देखिए हम पहला लिख देते हैं। तो जैसा देखिए हमने लिख दिया सर्वप्रथम बीसी रेखाखंड खींचा। उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पर बी से न्यून कोण बनाती हुई एक किरण बी एक्स खींचा, ठीक है, तो इसको भी लिख देते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने लिख दिया बी से न्यून कोण बनाती हुई किरण बी एक्स खींचा, ठीक है। इसके बाद हमने तीसरा काम क्या किया, चलिए उसको देखते हैं। तीसरा काम हमने यहाँ पर किया है, तीन और चार में से जो बड़ी संख्या है, यानी तीन बटे चार स्केल गुणक दिया गया था, तो चार बड़ी संख्या इसलिए हमने यहाँ पर चार कट लगाए थे, ठीक है। तो इसको भी लिख देंगे कि बी एक्स पर चार बराबर भाग काटे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों हमने लिख दिया कि बी एक्स पर चार बिंदु बी वन बी टू बराबर बी थ्री बराबर बी फोर बनाए, ठीक है। उसके बाद हमने चौथा काम क्या किया, ध्यान से देखिए यहाँ पर जिस तरीके से हमने रचना किया था, ठीक है। चौथा काम हमने बी फोर को सी से मिलाया था, ठीक है, तो इसको भी लिख देते हैं।
इसी तरीके से आपको भी लिख देना है, बी फोर को सी से मिलाया। इसके बाद हमने क्या किया दोस्तों, यहाँ पर बी फोर सी के समांतर एक रेखा बी थ्री सी खींचा, ठीक है। तो इसको भी लिख देते हैं, बी थ्री से बी फोर सी के समांतर एक हमने रेखा खींचा, ठीक है। इसके बाद हमने क्या किया, आपको चलिए चित्र में दिखाते हैं। इसके बाद हमने क्या किया था, सी से एक जो ये कोण बनाया और यहाँ पर ये जो बिंदु ए तक हमने इसको बढ़ाया, ठीक है। तो इसको भी चलिए लिखते हैं, कैसे लिखना है देखिए, इसको भी देख लीजिए। तो देखिए दोस्तों, मैंने लिख दिया कि सी पर एक कोण बनाया तथा बी को ए से मिला दिया, ठीक है। इसके बाद हमने क्या किया था, यहाँ पर जितना कोण ये था इसी कोण की माप हमने यहाँ पर बनाया और सी डैश से ए सी के समांतर हमने एक रेखा खींचा था जो कि ए डैश पर काट रही है, ठीक है। तो इसको भी लिख देते हैं, ठीक है। हमने लिख दिया सी, सी डैश से ए सी के समांतर रेखा खींचा। अब देखिए आपको आठवें चरण में क्या लिख देना है, यहाँ पर आप देखें तो सब कुछ करने के बाद हमें फाइनली क्या मिला कि A dash B C dash इसके समरूप त्रिभुज है, ठीक है। तो इसको भी लिख देते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने लिख दिया कि अब त्रिभुज A B A dash B C dash समरूप त्रिभुज ए बी सी है, ठीक है। तो इस तरीके से इतनी रचनाएं आपको एग्जाम में लिख देना है, इतने में आपको फुल मार्क्स मिलेगा, ठीक है। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे नए नए वीडियो आप तक सब।